जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत हमारे खास कार्यक्रम में। आइए जानते हैं makar rashi 2024 का राशिफल। इस वीडियो को लास्ट तक देखें, सब्सक्राइब करें। मकर राशि के वालों के जीवन में क्या परिवर्तन होने वाला नया 2024 में आप कैसे तरक्की करना चाहते हैं, कैसे कैसे आपके नए नए काम होंगे, हम विस्तार से बताएंगे। सबसे पहले जानते हैं मकर राशि वालों का स्वभाव सारांश क्या है। मकर राशि वाले जातक बहुत ही ईमानदार, बहुत ही इमोशनल, बहुत ही आध्यात्मिक और सामाजिक होते हैं। इनके जीवन में किसी का दुख नहीं देखा जाता है, सबके साथ खड़े हो जाते हैं और सबके साथ चलना शुरू कर देते हैं। ये ऐसे व्यक्ति दूसरों के लिए जीते हैं, दूसरों के लिए ज़्यादा कुछ कोशिश करते हैं दूसरों को भला कैसे हो सके। मकर राशि के स्वामी हालांकि शनि होते हैं और इनके जो काम हैं वो थोड़ा विलंब से होते हैं, तो ऐसे में व्यक्ति मकर राशि वाले घबरा जाते हैं। तो ऐसा नहीं, आप पॉजिटिव सोचेंगे और धीमे धीमे यदि काम होता है तो आपको बहुत बढ़िया काम होगा, लास्ट में आपको उसमें सफलता मिलेगी। गोचरी अवस्था में जानते हैं कि 2 फरवरी को गुरु वृषभ राशि में भ्रमण करेंगे। अभी मेष राशि में हालांकि चलेंगे तो वृषभ राशि में भ्रमण करेंगे, तो ऐसे में आपके जो है पंचम गुरु भ्रमण करेंगे तो आप जो शिक्षा से संबंधित जानना चाहते हैं या जो आपकी संतान है उनका आपको सुख मिलेगा। दूसरा, आपके जीवन में वाणी संबंधित गुरु की कृपा, इष्ट की कृपा आपको सदा प्राप्त होती रहेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। 5 नंबर को गुरु जो है बकरी हो जाएंगे, वो भी आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छे रहेंगे। 17 जुलाई को शनि बकरी होंगे, तो जन्म में आपके शनि बकरी होंगे, उसमें आपको लाभ मिलेगा। और वैसे भी शनि आपकी पत्रिका में योगकारी हैं, तो आपके लिए जो रुके हुए काम हैं आपके 17 जुलाई के बाद वो होना शुरू हो जाएंगे, जो बहुत समय से आपका ब्रेक लगा हुआ था। 19 नवंबर को शनि फिर मार्गी हो जाएंगे, तो नवंबर के बाद से फिर कुछ चीज़ें आपकी स्लो हो जाएंगी, उसमें आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। रिजल्ट आपका बहुत अच्छा आएगा, आपको उसमें लाभ मिलेगा। अब हम बात करते हैं जो विद्यार्थी हैं उनके लिए शिक्षा से संबंधित क्या चीज़ें नई हो सकती हैं, क्या चल रहा 2024 के अंतर्गत। तो शिक्षा के लिए 2024 में मकर राशि वालों के लिए एक ऐसा इतिहास रचेगा जैसे कि आप कोई बहुत बड़ी कंपटीशन में, टेक्निकल IT में या किसी में आपने काम करने या परीक्षा देने के लिए कोशिश की है या कर रहे थे तो सफलता नहीं मिल रही थी पीछे 2023 में, लेकिन 2024 में आपके लिए ये बहुत अच्छा शुभ समाचार मिलने वाला है, जिससे आप बहुत संतुष्ट रहेंगे और प्रसन्न रहेंगे। स्वास्थ्य की बात करता हूँ तो मकर राशि वालों का जो शनि की साढ़े साती चल रही है हालांकि, तो स्वास्थ्य आपका बढ़िया रहेगा, थोड़ा सा उतार चढ़ाव की संभावना बनेगी, इसमें आपको विशेष अपना खान पान पर भी ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी। प्रेम प्रसंग की बात करते हैं वैवाहिक जीवन, तो प्रेम ऐसा व्यक्ति बहुत जल्दी किसी पर कर लेता विश्वास, उसमें घात हो जाता है। तो प्रेम प्रसंग के साथ साथ आपका जो वैवाहिक जीवन है वो बहुत अच्छा रहेगा। यदि आप जो है लव मैरिज करते हैं तो शादी के बाद आपकी चीज़ें बहुत अच्छी हो जाती हैं और जब तक शादी नहीं होती तब तक आपका कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव चलता रहता है। तो शादी बाद आपका भाग्योदय होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। कैरियर की बात करते हैं तो कैरियर आपका बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि शनि दो कुंभ राशि में भ्रमण कर रहे हैं, जो कि आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और जिस जीवन में आपके परिवार के लिए, अपने कुटुंब के लिए, दोस्तों के लिए, धन के लिए, आपके लिए विदेश यात्रा के लिए ये शनिदेव आपको बहुत कुछ चीज़ें देकर जाएंगे और आपको प्राप्त होगा। व्यवसाय आप जो है ना टेक्निकल हार्डवेयर संबंधित जो यदि काम करते हैं तो उसमें आपको लोहे का कोई कंपनी लगाना चाहते, फैक्ट्री लगाना चाहते, उसमें आपको अच्छा लाभ मिलेगा। विदेश यात्रा भी आपकी हो सकती है, जैसे उसमें भी आपको अच्छा लाभ मिलने की संभावना दिखाई दे रही है। आर्थिक स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी और भाग का यदि बात करते हैं तो आपका 85% भाग आपका काम करेगा, जिससे आप प्रसन्न रहेंगे और 2024 में कुछ नया बड़ा काम कर पाएंगे, जो लोग आपका नाम याद करेंगे और आप बहुत अंदर से संतुष्ट रहेंगे। उपाय की यदि बात करते हैं तो उपाय आपको हर शनिवार हनुमान जी की पूजा करनी है। यदि आपका शरीर में कुछ बीमारी है, परेशानी है, तो आप हनुमान बाहु का पाठ कर सकते हैं हर शनिवार, उससे आपका स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा। फिर भी यदि कोई आपके बड़े बड़े काम रुकते चले जा रहे हैं, नौकरी में प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, तो शमी की लकड़ी को थोड़ा सा तोड़ें, शनिवार के दिन प्रणाम करके उसको 7 बार उतार के सिर में, सिर से और पानी में सरा दें, उससे आपका और ज़्यादा शनि स्ट्रांग हो जाएगा और आपके काम बनना शुरू हो जाएंगे। और आप शनिवार के दिन एक लीलम भी पहन सकते हो, उसके पहनने से आपके कार्य क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी, क्योंकि मकर राशि के स्वामी शनि होते हैं, तो गुरु का रतन या स्वामी रतन पहनने से आपको कहीं ना कहीं अच्छा लाभ मिलेगा। दूसरा, आप किसी योजना के तहत काम कर रहे थे किसी के साथ में, किसी बुजुर्ग आदमी के माध्यम से, जो असंतुष्टि थी वो काम नहीं हो रहा था, वो 24 में पूरा होने की संभावना दिखाई दे रही है। किसी स्त्री के माध्यम से कुछ आपने बाहर जाने का सोचा था या कुछ आपने उससे लेन देन किया था, उसमें भी आपको शुभ समाचार मिलने वाला है। तीसरा, गाड़ी घोड़ा मकान की जो चीज़ें आपके मन में चल रही थी, तो अक्टूबर के बाद से ये मकान आपका होगा और मई के बाद 2024 के बाद आपका गाड़ी का आपका योग बन रहा है, जो कि आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यदि आपकी तारीख जो लकी है उनकी बात करते हैं तो 10 तारीख को आप कोई बड़ा काम कर सकते हैं, 2 तारीख को भी करेंगे और 6 तारीख को भी करेंगे तो आपको उसमें अच्छा लाभ मिलेगा। कोई भी आप योजना के साथ काम करते हैं तो उसमें आपको ये ध्यान देना है कि पहले सुनना सबकी, करना अपने मन की है और किसी के बातों पर ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना। अपने कार्य को निपुणता के साथ, सच्चाई के साथ यदि आप चलेंगे तो आपको पूर्ण उसका लाभ मिलेगा। दूसरा, किसी को धन उधार ना दें क्योंकि आपका पैसा फंस जाता है, उस पर ध्यान देना है। तीसरा, आप किसी को कुछ देते हैं तो पहले देने से पहले आपको ये सोचना है कि वापसी रिटर्न कब लेना है, उसके हिसाब से आपको उसमें ध्यान देना पड़ेगा।
मैं मकर राशि के अंदर एक ऐसी कैपेसिटी होती है कि ऐसे व्यक्ति बहुत समय के पंचुअल होते हैं, बहुत मेहनती होते हैं और जीरो से हीरो बनते हैं। ध्यान देना, इनका जो जन्म होता है बहुत गरीबी में होता है और जैसे जैसे ये 20 साल के होते हैं तो इनका जो है उसके बाद भाग्योदय होना शुरू हो जाता है। तो सफलता एक आपके जीवन में आएगी और आप सफलता की ओर बढ़ते चले जा रहे हैं, ऐसा संकेत दिखाई दे रहा है। और ऐसे व्यक्ति टेक्निकल और आईटी संबंधित चीज़ों में ज़्यादा जाते हैं और नौकरी इनको बहुत पसंद होती है, व्यापार कम होता है और गवर्नमेंट नौकरी भी पसंद होती है और प्राइवेट सेक्टर में भी इनको ज़्यादा अच्छा लाभ मिलता है मकर राशि वालों के लिए और वहाँ संतुष्ट रहते हैं और आगे बढ़ते हैं। देखिए, ज्योतिष शास्त्र तीसरा नेत्र है और ज्योतिष शास्त्र बताता है भूत, भविष्य, वर्तमान, तीन चीज़ों को दोहराता है। और ज्योतिष से यदि आप परख के कोई काम करते हैं, देख के करते हैं, तो आप कभी आपको हानि नहीं हो पाती है। तो अपने जीवन में कोई बड़ा काम कर रहे हैं, नहीं हो रहा ज्योतिष में, जैसे कि आप मकान, शादी, विवाह है, विदेश यात्रा में आपको दिक्कत आ रही है, तो पहले आप कुंडली का विवेचन करवाएं, दिखवाएं, उसके बाद करते तो उसको आपको उसमें लाभ मिलेगा और कामयाबी मिलेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जय माता दी।